मास्टरबेशन हो सकता है आपने आज से पहले कई बार मास्टरबेशन किया हो और हर बार आप एक ही बात बोलते होंगे कि यह मेरा आखरी बार है बस एक बार कर लेता हूँ आज के बाद पक्का कभी नहीं करूँगा अरे एक बार करने से क्या ही हो जाएगा और ऐसी ही चीज को रोक पाते हैं और ना ही इसे कंट्रोल कर पाते हैं यह हमारी दिमाग में एक ऐसी लत की तरह जहर गोल देता है जो हमें अंदर ही अंदर तभा कर रहा होता है लेकिन इतना सब कुछ जान कर भी हम इसे दिनों तक रोक नहीं पाते हैं ऐसी क्या जी है जो हमें बार-बार मास तो इसका जवाब हाँ है हाँ इसे हमेशा के लिए रोका जा सकता है और हो सकता है शायद आपने इस पर कई सारी वीडियो भी देखी होगी लेकिन आज भी आप मास्टरबेशन करते आ रहे हो लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आज मैं आपको कोई मोटिवेशनल स्पीच नहीं देने वाला हूं बलकि एक ऐसा प्रैक्टिकल और कारगार तरीका बताने वाला हूं जिससे सिर्फ कुछ हफतों के अंदर ही आप अपने मन को मास्टरबेशन के प्रती शांत कर सकते हो और इसके बाद आप एक ऐसा मुकाम पर पहुंच जाओगे जहां आपक वो उमीद थी कि वह आपका मास्टरबेशन रोक देगा लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ क्योंकि इन सब चीजों में हमारी यही गलती रहती है कि हम सबसे मूर जड़ को छोड़कर दूसरी सारे चीजों पर फोकस करने लगते हैं जिससे हम यही भूल जाते हैं कि हमारे करने की हो और हम इसके लिए क्या कर सकते हैं यही मैं अभी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसके लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिसमें आप सच में अपने मास्टरबेशन को छोड़ पाऊगे और यह वैसे तरीके हैं जिने आज के वक्त एक्शुली में काफी सारे लोग ने अपनी लाइफ में अपलाई किया है और उन्हें रिजल्ट भी दिखे हैं मैं आपको रिकेमेंड करूंगा कि आप आखरी वाला तरीका जरूर देखें क्योंकि हो सकता है कि पहला तरीका आपके लिए मास्टरबेशन रोकने में कारगार ना हो या चायद आप उसमें फेल हो जाएं लेकिन दूसा तरीका जरूर आपके लिए काम करेगा और एंड में मैंने आपके लिए एक बोनस भी ट्रिक भी रखी है तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं सबसे पहला तरीका है अपने दिमाग को समय देना अब यह बात सुनने म काफी आम सी लगती है लेकिन यह सबसे जरूरी चीज है अपने देखा होगा कि जब भी हमारा मास्टरबेशन करने का मन होता है हम अपने दिमाग में हजारों गंदे खयाल एक ही वक्त में सोचने लगते हैं हमारा हाथ फोन पर किसी रोकेट की स्पीड की गंदी चीज मास्टरबेशन आप अभी करने वाले थे उसे बस दस मिंट बाद करने का अपने मन को निश्चे कर लें तो आप देखेंगे कि दस मिंट बाद आपको कोई भी मास्टरबेशन की इच्छा नहीं होगी अब आप चाहें तो उस समय में आप अपने घर से बाहर निकल सकते हैं अपने parents के पास जाकर बैठ सकते हैं पर 10 minute के लिए आपको अपने शिरी को control में रखना होगा यह बात तो आपको भी पता होगी कि जब हमारा masturbation करने का मन होता है तो हम हमाई लोगों के बीच जाकर बैठना चाहिए लेकिन अगर सिर्फ 10 minute के लिए भी ऐसा आप कर पाएं तो आप आपकी उस समय masturbation करने की इच्छा चली जाएगी और आपके अंदर ऐसी खुसी आएगी जिससे आपको फिर से masturbation करने का मन नहीं होगा आप भी ये मानते होंगे कि बार-बार masturbation करने के बाद हमें guilt feel हो जाता है हम अपने आपको बार-बार कोसने लगते हैं कि मैंने masturbation क्यों किया लेकिन अगर आपने अभी भी अपने आपको control किया हो और इस वक्त masturbation नहीं किया तो अब आपने भी देखा होगा कि कुछ दिर बाद आप हमें और ज्यादा खुशी होती है क्योंकि हमारा दिमाग भी चाहता है कि हम वह चीज करें जो हमारे लिए अच्छा है जिसे हमें अच्छा feel हो सकता है और regret ना हो अब हो सकता है कि शायद आप इसे follow भी करने लगें लेकिन कुछ लोगों के लिए ये लंबे समय तक कारगार नहीं होगा क्योंकि हर बार ना तो घर से बाहर जाना कोई उपाय हो सकता है या किसी भी तरह से आप पर ये काम ना करें और कोई अलग चीज भी इसका कारण हो सकता है लेकिन दूसरा तरीका जरूर आपकी मदद करेगा दोस्तो इस तरीके में आपको अपने opposite gender पर किसी के लिए crush रखना है अब मैं एक लड़के के उधारन के आपको आगे की बात समझाओंगा जैसे अगर आप लड़के हैं तो आपको अपने ही opposite gender पर यानि किसी लड़की पर crush रखना है जो कि 99% लड़कों की पहले से होगी ये उससे अपनी बात्चित बढ़ानी है अब यह बात आपको सुनने में थोड़ी अजीब लगे लेकिन सच मानिये ये 100% काम करती है क्योंकि हमें भी पता है कि जब हम masturbation करते हैं तब उस वक्त हमारे दिमाग में अपने opposite gender के परती कितने गंदे विचार आते हैं यह ऐसे विचार हो सकते हैं जिने आप किसी के सामने बोल भी ना सके तो इसका सबसे आसान तरीका है कि आप और ज्यादा अपने opposite gender से engage हो उनसे और बाते करें उनसे साथ time spend करें ताकि सबसे पहले तो अपने मन में उनसे बात करने का डर हटे क्योंकि आप भी यह मानते होंगे कि जो लोग ज्यादा masturbation करते हैं पहल लड़कियों से ना तो आखे मिलाकर बात कर पाते हैं और ना ही उनके साथ ज्यादा समय spend कर पाते हैं क्योंकि जब भी वैसे लोग लड़कियों के साथ होते हैं उनके मन में हमेशा उस वक्त पर uncomfortable thoughts आने लगते हैं जिसे वो काफी अपने opposition को पूरी तरह समझ ही नहीं पाते और उनके मन में उनको लेकर गलत confusion बन जाता है आप चाहें तो अपने किसी crush की मदद भी ले सकते हैं क्योंकि आप अपने crush के बारे में कभी गंदा नहीं सोचेंगे इसका कारण है कि आप उनसे प्यार करते हो और प्यार कभी इतने गंदे विचार के साथ नहीं आता तो मैं आपको कहूंगा कि आपको गंदे विचार आए तो सबसे पहले आप अपने crush या अपनी girlfriend के फोटो देख लीजिए या उससे बात भी करने की कोशिश कीजिए अब ऐसा नहीं है कि आपको इसे तभी करना है जब आपके मन में कई वैसे ख्याल आएं बलकि आपको इसे अपने लिए नॉर्मल बनाना है अगर आज तक आप सिर्फ boy group में हैं तो आपको girl को अपना दोस्त बनाना चाहिए जिससे सच मानिए एक महीने में ही आपकी आदत 90 परसेंट तक कम हो जाएगी अब दोस्तों आपके लिए bonus tip और यह है चीज इंस्टेंटली आपके दिमाग को masturbation ना करने के लिए trigger करेगी जब भी आपको बहुत ज्यादा masturbation करने की तलब हो और ऐसा लग रहा है कि अब बिना किये में रुक ही नहीं सकता उस वक्त आपको भ भक्ती सोंग जरूर पसंद होगा जिनें सुनते ही आपके मन में वैसे सारे ख्याल रुक जाते होंगे तो उस वक्त आपको वही गाना सुनना है जिसके बाद आप 10 मिंड के break में भी उसी गाने को बार बार सुन सकते हैं लेकिन यह चीज़े सिर्फ अकेले ही जरूरी नहीं इसमें आपको यह भी हमेशे याद रखना है कि आपको हर वक्त सेख्रिफाइस करना पड़ेगा आपको हर बार अपने मन को मना करना होगा जो आपको बार बार मास्टरबेशन करने के लिए तडपा रहिए आपको बार बार उस चीज़ को रटर लगा कर रोकना है और उसे आपने दिमाग को कहना है कि मैं इस बारip नहीं करूँगा मेरा आखली बार हो छुका है अब मैं अपने शरीर को कंट्रोल करूँगा ना मेरे गंदे विचार। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इना इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में इसी चैनल पर बहुत ही जलत जब तक के लिए थैंक्यू सो मस्टे केर एंड ब बाइ